Welcome our YouTube channel Gs with ashu. दोस्तों, बिहार प्रधान शिक्षक के लिए सेट practice चलाया जा रहा है, जिसमें आज सेट नंबर सिक्स लगाने वाले हैं। इसमें सारे के सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण दिए गए हैं, जो आपके एग्जाम में आने की संभावना सबसे अधिक है। सेट नंबर एक से पाँच तक ऑलरेडी करा दिया गया है। जो लोग नहीं देखे हैं तो वो लोग एग्जाम से पहले एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। इसके अलावा जो लोग सड़सठवीं बीपीएससी पीटी की तैयारी कर रहे हैं तो वो लोग भी इस सेट को जरूर लगाएं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? तो दोस्तों इसमें सदिश राशि नहीं है, वह है आयतन, जबकि विस्थापन, वेग तथा बल यह तीनों दोस्तों सदिश राशि हैं। अगला प्रश्न है, एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है। तो दोस्तों एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है एक हज़ार मीटर से। अगला प्रश्न है, त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र कौन सा है? तो दोस्तों त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र है ए बराबर V minus U by T. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? तो दोस्तों ऋणात्मक आवेश होता है बीटा कण में। अगला प्रश्न है, जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन हो, उस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों उस तत्व की द्रव्यमान संख्या होती है चार। अगला प्रश्न देखते हैं, डॉक्टरों द्वारा एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग होने वाली हास्य गैस कौन सी है? तो दोस्तों डॉक्टरों द्वारा एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग होने वाली हास्य गैस है नाइट्रस ऑक्साइड। अगला प्रश्न देखते हैं, सूक्ष्म जीवों को किसकी सहायता से देखा जा सकता है? तो दोस्तों सूक्ष्म जीवों को सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखा जा सकता है। अगला प्रश्न है, कि समुद्र को सागरीय मरुस्थल की संज्ञा दी गई है? तो दोस्तों वह मरुस्थल है सारगेसो सागर। सारगेसो सागर को सागरीय मरुस्थल की संज्ञा दी गई है। अगला प्रश्न है, धूम्र कोहरा यानी कि स्मोक फॉग बनने का कारण क्या है?
तो दोस्तों, ध्रुव कोहरा बढ़ने का कारण है वायु प्रदूषण। अगला प्रश्न देखते हैं, अम्ल वर्षा की घटना बताने का श्रेय किसे जाता है? तो दोस्तों, अम्ल वर्षा की घटना बताने का श्रेय जाता है रॉबर्ट एंग्स स्मिथ जी को। अगला प्रश्न है, वित्त वर्ष 2020-21 में बिहार में उपलब्ध बिजली उत्पादन क्षमता क्या है? तो दोस्तों, वित्त वर्ष 2020-21 में बिहार में उपलब्ध बिजली उत्पादन क्षमता है 6422 मेगावाट। अगला प्रश्न है, वित्त वर्ष 2020-21 में बिहार में प्रति व्यक्ति ऊर्जा की खपत कितनी है? तो दोस्तों, वित्त वर्ष 2020-21 में बिहार में प्रति व्यक्ति ऊर्जा की खपत है 350 किलोवाट। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, वर्तमान में बिहार में शहरीकरण कितना परसेंट है? तो दोस्तों, वर्तमान में बिहार में शहरीकरण का परसेंट है 15.3 परसेंट। अगला प्रश्न है, वित्त वर्ष 2020-21 में बिहार में कितने जिले बाढ़ से प्रभावित हुए थे? तो दोस्तों, वित्त वर्ष 2020-21 में बिहार में 19 जिले बाढ़ से प्रभावित हुए थे। अगला प्रश्न है, आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार बिहार के वर्तमान मूल्य पर प्रति व्यक्ति जीएसडीपी की वृद्धि दर कितना परसेंट है? तो दोस्तों, आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार बिहार के वर्तमान मूल्य पर प्रति व्यक्ति जीएसडीपी की वृद्धि दर है 2.5 परसेंट। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में वित्त वर्ष 2020-21 रोजगार क्षेत्र मनरेगा के तहत रोजगार पाने वाले परिवारों की संख्या बढ़कर कितना लाख हो गई है? तो दोस्तों, यह हो गई है इक्यावन लाख। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में वित्त वर्ष 2020-21 में रोजगार क्षेत्र मनरेगा के तहत रोजगार पाने वाले परिवारों की संख्या बढ़कर इक्यावन लाख हो गई है। अगला प्रश्न है, इस वर्ष 2022 में शेयरों की खरीद बिक्री का निपटान करने के लिए किस व्यवस्था को लागू किया गया है?
तो दोस्तों, वह व्यवस्था का नाम है टी प्लस वन। अगला प्रश्न देखते हैं, केंद्र ने उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार किसे नियुक्त किया है? तो दोस्तों, केंद्र ने उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया है विक्रम मिस्री को। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, नीति आयोग के चौथे स्वास्थ्य सूचकांक के अनुसार बड़े राज्यों में सभी मानकों पर स्वास्थ्य के क्षेत्र में पहले, दूसरे तथा तीसरे स्थान पर क्रमशः है। तो दोस्तों, नीति आयोग के चौथे स्वास्थ्य सूचकांक के अनुसार बड़े राज्यों में सभी मानकों पर स्वास्थ्य के क्षेत्र में पहले, दूसरे तथा तीसरे स्थान पर है। क्रमशः पहले स्थान पर हो जाएगा दोस्तों केरल, फिर दूसरे स्थान पर तमिलनाडु और तीसरे स्थान पर तेलंगाना। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, नीति आयोग के चौथे स्वास्थ्य सूचकांक के अनुसार बड़े राज्यों में सभी मानकों पर स्वास्थ्य के क्षेत्र में कौन सा राज्य सबसे पीछे है? तो दोस्तों, नीति आयोग के चौथे स्वास्थ्य सूचकांक के अनुसार बड़े राज्यों में सभी मानकों पर स्वास्थ्य के क्षेत्र में सबसे पीछे है उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है, नीति आयोग के चौथे स्वास्थ्य सूचकांक के अनुसार छोटे राज्यों में सभी मानकों पर स्वास्थ्य के क्षेत्र में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो दोस्तों, वह राज्य है मिजोरम। नीति आयोग के चौथे स्वास्थ्य सूचकांक के अनुसार छोटे राज्यों में सभी मानकों पर स्वास्थ्य के क्षेत्र में शीर्ष पर है मिजोरम। अगला प्रश्न देखते हैं, पाकिस्तान के क्रिकेट इतिहास में कायदे आज़म ट्रॉफी 2021 में कौन से खिलाड़ी तिहरा शतक लगाकर इतिहास में दूसरे क्रिकेटर बन गए हैं? तो दोस्तों, वह क्रिकेटर का नाम है मोहम्मद हुरैरा। पाकिस्तान के क्रिकेट इतिहास में कायदे आज़म ट्रॉफी 2021 में मोहम्मद हुरैरा ने तिहरा शतक लगाकर इतिहास में दूसरे क्रिकेटर बन गए हैं। अगला प्रश्न है, नासा के किस अंतरिक्ष यान ने सूरज को छूकर इतिहास रच दिया है? तो दोस्तों, नासा का वह अंतरिक्ष यान है द पार्क सोलर. नासा के द पार्क सोलर अंतरिक्ष यान ने सूरज को छूकर इतिहास रच दिया है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस देश ने भारत की गोल्फ स्टर्स एयरलाइंस की श्रीनगर शारजा उड़ान के हवाई जहाज़ों को अपने वायु क्षेत्र से गुजरने से मना कर दिया है? तो दोस्तों वह देश है पाकिस्तान। अगला प्रश्न देखते हैं, 9 से 10 दिसंबर 2021 को लोकतंत्र पर आभासी सम्मेलन किसके द्वारा आहूत किया गया था? तो दोस्तों 9 से 10 दिसंबर 2021 को लोकतंत्र पर आभासी सम्मेलन आहूत किया गया था अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के द्वारा। अगला प्रश्न है, किसकी दृष्टि में क्रिस प्रस्ताव एक टूटते हुए बैंक के नाम एक उत्तर दिनांकी चेक था? तो दोस्तों यह उक्ति थी महात्मा गांधी की। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया गया था? तो दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था 1942 में। अगला प्रश्न है, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी सुभाष चंद्र बोस ने। अगला प्रश्न है, दांडी यात्रा की गई थी? तो दोस्तों दांडी यात्रा की गई थी 1930 में। अगला प्रश्न है, सच्चिदानंद सिन्हा किसके साथ जुड़े थे? तो दोस्तों सच्चिदानंद सिन्हा जुड़े थे इनमें से किसी के साथ नहीं। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी दिसंबर 1931 में खाली हाथ कहाँ से भारत लौटे थे? तो दोस्तों महात्मा गांधी दिसंबर 1931 में लंदन से खाली हाथ भारत लौटे थे। अगला प्रश्न है, गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर कब हुए थे? तो दोस्तों गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे 1931 में। अगला प्रश्न है दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को मिर्जा गालिब ने देखा था। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दमन के बाद भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित हैं? तो दोस्तों वो आयोग था पील आयोग। पील आयोग अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दमन के बाद भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा नेता कांग्रेस के गरम दल से संबंधित था?
तो दोस्तों, वह नेता का नाम था अरविंद घोष, जो कि कांग्रेस के गरम दल से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ था गया में। अगला प्रश्न है, गया के कांग्रेस अधिवेशन में सबसे प्रमुख प्रश्न क्या था? तो दोस्तों, गया के कांग्रेस अधिवेशन में सबसे प्रमुख प्रश्न था विधान परिषद में प्रवेश। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार में स्वराज पार्टी की स्थापना किसके द्वारा हुई थी? तो दोस्तों, बिहार में स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी श्री नारायण प्रसाद के द्वारा। अगला प्रश्न है, 1923 में हुए विधानमंडल के आम चुनाव में स्वराज पार्टी ने बिहार में विधानसभा की कितने सीटों पर विजय प्राप्त की थी? तो दोस्तों, 1923 में हुए विधानमंडल के आम चुनाव में स्वराज पार्टी ने बिहार में विधानसभा के आठ सीटों पर विजय प्राप्त की थी। अगला प्रश्न है, सदाकत आश्रम की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों, सदाकत आश्रम की स्थापना की थी मजरुल हक ने। अगला प्रश्न देखते हैं, मानस नदी किस नदी की उपनदी है? तो दोस्तों, मानस नदी उपनदी है ब्रह्मपुत्र नदी की। अगला प्रश्न है, किस नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात अवस्थित है? तो दोस्तों, शिव समुद्रम जलप्रपात अवस्थित है कावेरी नदी पर। अगला प्रश्न है, निम्नांकित राज्यों में से कौन छोटा नागपुर पठार का भाग नहीं है? तो दोस्तों, वह राज्य है असम, जो कि छोटा नागपुर पठार का भाग नहीं है, जबकि बिहार, झारखंड तथा पश्चिम बंगाल यह तीनों दोस्तों छोटा नागपुर पठार के भाग हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, दंडकारण्य प्रदेश स्थित नहीं है। किस राज्य में दंडकारण्य प्रदेश नहीं पड़ता है, आपको बताना है। तो दोस्तों, दंडकारण्य प्रदेश स्थित नहीं है मध्य प्रदेश में, जबकि आंध्र प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में तथा उड़ीसा में, यह तीनों राज्यों में दोस्तों दंडकारण्य प्रदेश स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय जलमार्ग की तरह प्रयुक्त हो रहा है?
तो दोस्तों, राष्ट्रीय जलमार्ग की तरह प्रयुक्त हो रहा है हल्दिया एवं इलाहाबाद के मध्य गंगा नदी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का वह अभयारण्य जिसमें हाथियों की सबसे अधिक संख्या पाई जाती है वह कौन सी है? तो दोस्तों, वह है काजीरंगा, जो कि असम में अवस्थित है। भारत का काजीरंगा अभयारण्य जिसमें हाथियों की संख्या सबसे अधिक है। अगला प्रश्न देखते हैं, मध्य प्रदेश का हरसुद नगर निम्नांकित में से किस जलाशय में जलमग्न हुआ है? तो दोस्तों, वह जलाशय का नाम है इंदिरा सागर। मध्य प्रदेश का हरसुद नगर इंदिरा सागर जलाशय में जलमग्न हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो दोस्तों, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान अवस्थित है कानपुर में। अगला प्रश्न है, श्रीहरिकोटा द्वीप अवस्थित है किसके निकट? तो दोस्तों, श्रीहरिकोटा द्वीप अवस्थित है पुलिकट झील के निकट। श्रीहरिकोटा द्वीप जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बगान लगाए गए थे? तो दोस्तों, अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बगान लगाए गए थे चिकमंगलूर जनपद में। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद या राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों या कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है? वह कौन सा अनुच्छेद है आपको बताना है। तो दोस्तों, वह अनुच्छेद है अनुच्छेद 245। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 245 संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद या राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों पर प्राथमिकता प्रदान करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, संसदीय शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ क्या है? तो दोस्तों, संसदीय शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ है जब सदस्य अपने निर्वाचन क्षेत्र के महत्वपूर्ण मुद्दों को संक्षेप में रखते हैं। अगला प्रश्न है, बयालीसवें संविधान संशोधन के 10 आचार आदेशों को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों, बयालीसवें संविधान संशोधन के 10 आचार आदेशों को जाना जाता है मौलिक कर्तव्य के नाम से। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष या प्रमुख कौन है? तो दोस्तों, राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष या प्रमुख है राज्यपाल। अगला प्रश्न है, कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? तो दोस्तों, कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को परामर्श देता है एडवोकेट जनरल। अगला प्रश्न है दोस्तों, पंचायती राज की तीन स्तरीय प्रणाली में आते हैं। तो दोस्तों, पंचायती राज की तीन स्तरीय प्रणाली में आते हैं ग्राम पंचायत, पंचायत समिति तथा जिला परिषद। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत का राष्ट्रपति किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो दोस्तों, भारत का राष्ट्रपति हटाया जा सकता है संसद के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, वह कौन सा कांग्रेस अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिशन व लॉर्ड वेवेल दोनों से वार्ताएं की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसे इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, अबुल कलाम आज़ाद। अबुल कलाम आज़ाद कांग्रेस का अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिशन व लॉर्ड वेवेल दोनों से वार्ताएं की थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत का प्रधानमंत्री मुख्य है। तो दोस्तों, भारत का प्रधानमंत्री मुख्य है राज्य तथा केंद्र सरकार दोनों के। अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति की जाती है। तो दोस्तों, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। Thank you.